भारत माता की, भारत माता की, कारकम में उपस्थीत, मध्य प्रदेश के राजपाल, स्रिमान मंगुबाई पटेल, मुख्यमंत्री भाई सिवराज जी, केंद्र में मंत्री मंडल के मेरे साथी, श्री मन्सुक मांडविया जी, भगन सीं कुलस्ते जी, प्रफेसर स्पी सीं बगेल जी, श्रीमत्री रेणुकाशी, सरूता जी, डॉक्टर भारती पवार जी, श्री विश्वेश्वर टूडू जी, साउसास्त्री वीडि शर्माजी, मत्र प्रदेश सरकार में मंत्री गण, सभी विधाय गण, देश भर से इस कारकम में जुड रहे, अन्य सभी महानुभाव, और इतनी विशाल संख्या में हम सब को आशिरवाद देने के लिए आये हुए, मेरे प्यारे भाई और बहनों, जय सेवा, जय जोहार, आज मुझे रानी दुरगावती जी की इस पावन धर्ती पर आप सभी के बीच आने का सवभाग्य मिला है, मेरानी दुरगावती जी के चरणों में अपनी सद्धान्जली समर्पित करता हूँ, उनकी प्रेरणा से आज सिकल सेल एनीमिया मुक्ति मिशन एक बहुत बड़े अभ्यान की शुरुवात हो रही है, आज ही मद्यपदेश में एक करोर लाभार्तियों को आउश्मान काड़ भी दिये जा रहे हैं, इन दोनों ही प्रयासों के सबसे बड़े लाभार्ति हमारे गौंड समाच, बील समाच या अन्य हमारे आदिवासी समाच के लोग है, मैं आप सभी को मद्यपदेश की डबल इंजिन सरकार को बहुत बहुत बधाई देता हूँ, साथियों, आज सरडोल की इस धर्ती पर देश बहुत बड़ा संकल्प ले रहा है, यह संकल्प हमारे देश के आदिवासी भाई बहनों के जीवन को सुरक्षित बनाने का संकल्प है, यह संकल्प है सिकल सेल एनिमिया की बिमारी से मुक्ती का, यह संकल्प है हर साल सिकल सेल एनिमिया की गिरप में आने वाले दाई लाग बच्चे और उनके दाई लाग परिवार के जनों का जीवन बचाने का, साथियों, मैंने देश के अलग-अलग इलाकों में आदिवासी समाज के बीच एक लंबा समय गुजारा है, सिकल सेल एनिमिया जैसी बिमारी बहुत कस्ट्रदाई होती है, इसके मरीजों के जोडों में हमेशा दर्द रहता है, शरील में सुजन और ठकावट रहती है, पीठ, पैर और सीने में और सहनिय दर्द महसूस होता है, साथ पुलती है, लंबे समय तक दर्द सहने वाले, मरीज के शरीर के अंदरूनी अंग भी छतिग्रस्त होने लगते हैं, ये बिमारी परिवानों को भी बिखेर देती है, और ये बिमारी न हवा से होती है, न पानी से होती है, न भोजन से फैलती है, ये बिमारी ऐसी है, जो माता-पिता से ही बच्चे में ये बिमारी आ सकती है, ये आनुवाउशीक है, और इस बिमारी के साथ जो बच्चे जन्म लेते हैं, वो पूरी जिंदगी चुनोतियों से जूजते रहते हैं, साथियों, पूरी दुनिया में सिकल, सेल, एनीमिया के जितने मामले होते हैं, उन में से आधे, पच्चास प्रतिशत, अकेले हमारे देश में होते हैं, लेकिन दुर्भाग्य की बात है, कि पिछले सत्तर सालों में कभी इसकी चिन्ता नहीं हुई, इससे निपट्डे के लिए, कोई ठोस प्लान नहीं बनाया गया, इससे प्रभावित जादातर लोग आधिवासी समाज के थे, आधिवासी समाज के प्रती, बेरुखी के चलते, पहले की सरकारों के लिए, ये कोई मुद्दा ही नहीं था, लेकिन आधिवासी समाज की इस सबसे बड़ी चुनोती को हल करने का बिड़ा, अब भाज़पा की सरकार ने, हमारी सरकार ने उठाया है, हमारे लिए आधिवासी समाज सिर्फ एक सरकारी आंकड़ा नहीं है, ये हमारे लिए सम्वेदन सिल्टा का विशय है, भावनात्मक विशय है, जब मैं पहली बार गुजरात का मुख्यमंत्री बना था, उसके भी बहुत पहले से मैं इस दिशा में प्रयास कर रहा हूँ, हमारे जो गवर्नर है सिमान मंगुबाई, आदिवासी परिवार के होनहार नेता रहे हैं। करिप पचास साल से मैं और मंगुबाई आदिवासी इलागों में एक साथ काम करते रहे हैं। और हम आदिवासी परिवारों में जाकर के, इस बिमारी को कैसे रास्ते निकले, कैसे जागुरता लाई जाए, उस पर लगातार काम करते थे। जब मैं गुजरात का मुख्य मंत्री बना, उसके बाद भी मैंने वहाँ इस से जुड़े कई अभ्यान शुरू किये। जब प्रधान मंत्री बनने के बाद, मैं जापान की आता पर गया, तो मैंने वहाँ नौबेल पुरसकार जीतने वाले, एक वैज्ञानिक से मुलाकात की थी। मुझे पता चला था कि वो वैज्ञानिक सिकल सेल बिमारी पर बहुत रिसर्च कर चुके हैं। मैंने उस जापानी वैज्ञानिक से भी सिकल सेल एनीमिया के इलाज में मदद मागी थी। साथियों सिकल सेल एनीमिया से मुक्ति का यह अभियान अमरूत काल का प्रमुख मिशन बनेगा और मुझे विश्वास है जब देश आजादी के सौ साल मनाएगा 2047 तक हम सब मिल करके एक मिशन मोड में अभियान चला करके यह सिकल सेल एनीमिया से हमारे आदिवासी परिवारों को मुक्ति दिलाएंगे देश को मुक्ति दिलाएंगे और इसके लिए हम सब को अपना दाईत्व निभाना होगा यह जरूरी है कि सरकार हो, स्वास्त कर्मी हो, आदिवासी हो, सभी तानमिल के साथ काम करें सिकल सेल एनीमिया के मरीजों को खुन चड़ाने की जरुत पड़ती है इसलिए उनके लिए बलड बैंक खोले जा रहे हैं उनके इलाज के लिए बॉन मेरो ट्रांस्प्लांट की सुविदा बढ़ाई जा रही है सिकल सेल एनीमिया के मरीजों की स्क्रीनिंग कितनी जरुरी है ये आप भी जानते हैं बीना किसी बाहरी लक्षन के भी कोई भी सिकल सेल का केरियर हो सकता है ऐसे लोग अंजाने में अपने बच्चों को ये बिमारी दे सकते हैं इसलिए इसका पतान रग लगाने के लिए जाच कराना, स्क्रीनिंग कराना बहुत आवशक है जाच नहीं कराने पर हो सकता है कि लंबे समय तक इस बिमारी का मरीज को पतान नहीं चले जैसे अक्सर, अभी हमारे मन्सुग भाई कह रहे थे, कुंडली की बाद बहुत परिवारों में परंपरा रहती है, शादी से पहले कुंडली मिलाते हैं जन्माक्षन मिलाते हैं और उन्होंने कहा कि बैए कुंडली मिलाओ या न मिलाओ लेकिन सिकल सेल की जाच का जो रिपोर्ट है, जो कार दिया जा रहा है उसको तो जरूर मिलाना और उसके बाद शादी करना साथियों, तभी हम इस बिमारी को एक पिड़ी से दूसरी पिड़ी में जाने से रोका जा सकेगा इसलिए मेरा अग्रह है, हर व्यक्ति स्क्रीनिंग अभियान से जुड़े अपना काण बनवाए, बिमारी की जाच कराए इस जिम्मेदारी को लेने के लिए, समाज खुद जितना आएगा उतना ही सिकल सैल निमिया से मुक्ति आसान होगी साथियों, बिमारियां सिर्फ एक इंसान को नहीं जो एक व्यक्ति बिमार होता है, उसको होई सरब नहीं लेकिन जब एक व्यक्ति परिवार में बिमार होता है तो पूरे परिवार को बिमारी प्रभावित करती है जब एक व्यक्ति बिमार पढ़ता है तो पुरा परिवार गरीबी और विवस्ता के जाल में फस जाता है और मैं एक प्रकारते आपसे कोई बहुत अलग परिवारते नहीं आया हूँ मैं आपके बीच से ही यहां पहुचा हूँ इसलिए मैं आपकी इस परेशानी को अच्छी तरह जानता हूँ समझता हूँ इसलिए हमारी सरकार ऐसी गंभीर बिबारियों को समाप्त करने के लिए दिन रात महनत कर रही है इनी प्रयासों से आज देश में टीबी के मामलों में कभी आई है अब तो देश दो हजार पचिस तक टीबी को जड़ से समाप्त करने के लिए काम कर रहा है साथियों हमारी सरकार बनने के पहले 2013 में काला जार के 11,000 मामले सामने आए थे आज ये घटकर एक हजार से भी कम रह गए है 2013 में मेलेरिया के 10,000,000 मामले थे 2022 में ये भी घटते घटते दो लाग से कम हो गए 2013 में कुष्ट रोग के 7,000,000 मरीज थे लेकिन अब इनकी संख्या गटकर 70-75,000 तक रह गई है पहले दिमागी बुखार का इक कितना कहर था ये भी हम सब जानते हैं पिछले कुछ वर्षों में इसके मरीजों की संख्या में भी कमी आई हैं ये सिर्फ कुछ आंकड़े नहीं है जब बिमारी कम होती है तो लोग दूख, पीड़ा, संकट और मृत्यू से भी बचते हैं भाई और बेनों हमारी सरकार का प्रयास है कि बिमारी कम हो साथ ही बिमारी पर होने वाला खर्च भी कम हो इसलिए हम आईश्मान भारत योजना लेकर आए हैं जिससे लोगों पर पढ़ने वाला बोच कम हुआ है आजहां मद्देश में एक करोड लोगों को आईश्मान कार दिये गए है अगर किसी गरीब को कभी अस्पताल जाना पड़ा तो ये कार उसकी जेब में पांच लाग रुपिये के एटीम कार का काम करेगा आप याद रखिएगा आज आपको जो कार मिला है अस्पताल में उसकी कीमत पांच लाख रुपिये के बराबर है आपके पास एक कार होगा तो कोई आपको इलाज के लिए मना नहीं कर पाएगा पैसे नहीं मांग पाएगा और ये हिंदुस्तान में कहीं पर भी आपको तकलिप हुई और वहां की अस्पताल में जाके ये मोदी की गारंटी दिखा देना उसको वहां भी आपको इलाज करना होगा ये आउश्मान कार गरीब के इलाज के लिए पांच लाख रुप्ये की गारंटी है और ये मोदी की गारंटी है भाई और बहनों देश भर में आउश्मान योजना के तहट अस्पतालों में करीब पांच करोड गरीबों का इलाज हो चुका है अगर आउश्मान भारत का कार नहीं होता तो इन गरीबों को एक लाख करोड रुप्ये से जादा खर्च करके बिमारी का उपचार करना पड़ता आप कलपना करिए इन में से कितने लोग ऐसे होंगे जिनोंने जिन्दकी की उमीद भी छोड़ दी होगी कितने परिवार ऐसे होंगे जिने इलाज करवाने के लिए अपना घर अपनी खेती साइज बेचना पड़ता लेकिन हमारी सरकार ऐसे हर मुश्टिल मौके पर गरीब के साथ खड़ी नजर आई है पांच लाख रुपे का ये आईश्मान योजना गारंटी कार गरीब की सबसे बड़ी चिंता कम करने की गारंटी है और यहाँ जो आईश्मान का काम करते जरा कार बोलाईए कार आप कोई जो कार मिला है न उसमें लिखा है पांच लाख रुपे तक का मुप्तिलाज इस देश में कभी भी किसी गरीब को पांच लाख रुपे की गारंटी किसे नहीं दी ये मेरे गरीब परिवारों के लिए ये भाजपास सरकार है ये मोदी है जो आपको पांच लाख रुपे की गारंटी का कार देता है साथियों गारंटी की इस चर्चा के बीच आपको जूठी गारंटी देने वालों से भी सावधान रहना है और जिन लोगों की अपनी कोई गारंटी नहीं है वो आपके पास गारंटी वाली नई-नई स्कीम लेकर आ रहे है उनकी गारंटी में छिपे खोट को पहचान लीजिए जूठी गारंटी के नाम पर उनके दोखे के खेल को बांप लीजिए साथियों जब वो मुक्त बिजली की गारंटी देते हैं तो इसका मतलब है कि वो बिजली के दाम बढ़ाने वाले हैं जब वो मुक्त सबर की गारंटी देते हैं तो इसका मतलब है कि उस राज की याता यात ववस्ता बरबाद होने वाली है जब वो पेंशन बढ़ाने की गारंटी देते हैं तो इसका मतलब है कि उस राज में कर्बचारियों को समय पर वेतन भी नहीं मिल पाएगा जब वो सस्ते पेट्रोल की गारंटी देते हैं तो इसका मतलब है कि वो टेक्ट बना कर आपकी जेब से पैसे निकालने की तैयारी कर रहे हैं जब वो रोजगार्क बनाने की गारंटी देते हैं तो इसका मतलब है कि वो वहां के उद्योग जंदों को चोपड़ करने वाली नीतिया लेकर के आएंगे कॉंग्रेश जैसे दलों की गारंटी का मतलब नियत में खोड और गरीब पर चोड यही है उनके खेर वो सतर सालों में गरीब को भरपेट भोजन देरी की गारंटी नहीं दे सके लेकिन ये प्रदान मंत्री गरीब कल्यान योजना से 80 करोड से जादा लोकों को मुपतर आशन की गारंटी मिली है मुपतर आशन मिल रहा है वो सतर सालों में गरीब को महंगे इलाज से चुटकारा दिलाने की गारंटी नहीं दे सके लेकिन आशन मान योजना से 50 करोड लाभारतियों को स्वास्त विमा की गारंटी मिली है वो सत्तर शालों में महिलाओं को दुमें से जुटकरा दिलाने की गारंटी नहीं दे सके लेकिन उजबला युजना से करीब दस करोण महिलाओं को दुमा मुक्त जीवन की गारंटी मिली है वो सत्तर सालों में गरीब को पेरों पर खड़ा करनी कि गारंटी नहीं दे सके लेकिन मुद्राय उज्रा से साड़े आठ करोड लोगों को सम्मान से स्वरोधगार की गारंटी मिली है उनकी गारंटी का मतलब है कहीं ना कहीं कुछ गड़बड है आज जो एक साथ आने का दावा कर रहे हैं सोचल मीडिया में उनके पुराने बयान वायरल हो रहे हैं वो हमेशा से एक दूसरे को पानी पी-पी करके कोस्ते रहे हैं यानि विपक्षी एक जुरता की गारंटी नहीं है यह परिवारवादी पार्टियां सिर्व अपने परिवार के बले के इलिए काम करती आई है यानि उनके पास देश के सामाने मानवी के परिवार को आगे ले जाने की गारंटी नहीं है जिन पर प्रस्टाचार के आरोप है वो जमानत लेकर के बहार गुम रहें जो गोटलो के आरोपों में सजात काट रहे हैं वो एक मंच पर दिख रहे हैं यानि उनके पास ब्रस्टाचार मुक्त शासन की गारंटी नहीं है वो एक सुर्मे देश के खिलाब बयाम दे रहे हैं वो देश विरोधी तत्वों के साथ बैठ़के कर रहे हैं यानि उनके पास आतंगवाद मुक्तभार्स की गारंटी नहीं है वो गारंटी देकर निकल जाएंगे लेकिन बुगतना आपको पड़ेगा वो गारंटी देकर अपनी जेब बर लेंगे लेकिन नुक्सान आपके बच्चों का होगा वो गरंटी देकर अपने परिबार को आगे ले जाएंगे लेकिन इसकी कीमत देश को चुकानी पड़ेगी इसलिए आपको कॉंग्रेस समेथ ऐसे हर राज नसिक दल की गरंटी से सतर्क रहना है साथियों इन जूठी गरंटी देने वालों का रवया हमेशा से आदिवाचों के खिलाप रहा है पहले जन जातिये समधाय के विवाओं के सामने बाचा की बड़ी चुनोती आती थी लेकिन नई राज्तिय सिक्चानिती में अब स्थानी अब हाता में पढ़ाई की सुविदा दी गई है लेकिन लेकिन जूठी गानेटी देने वाले एक बार फिर राज्तिय सिक्षानिती का विरोध कर रहे है ये लोग नहीं चाहते कि हमारे आदिवासी भाई बेहनों के बच्चे अपनी भाशा में पढ़ाई कर पाएं वो जानते हैं कि अगर आदिवासी बलीत पिछडा और गरीब का बच्चा आगे बढ़ जाएगा तो इनकी वोट बेंक की सियासत चौपट हो जाएगी मैं जानता हूँ आदिवासी हिलाकों में स्कूलों का कोलेजों का कितना महत्व है इसलिए हमारी सरकार ने 400 से अधीक नए एकलव्य स्कूलों में आदिवासी बच्चों को आवासिये सिक्षा का आउसर दिया अकले मत्रप्रजेश के स्कूलों में ऐसे 24,000 विद्यारती पड़ रहे हैं साथियो पहले की सरकारों ने जन जाते समाज की लगातार उपेक्षा की हमने अलग आदिवासी मंत्राले बनाकर इसे अपनी प्रात्फिक्ता बनाया हमने इस मंत्राले का बजेट तीन गुना बढ़ाया है पहले जंगल और जमीन को लूटने वालों को संवरक्षन मिलता था हमने फॉरेस राइट एक के तहत 20,000,000 से जादा टाइटल बाटे है उन लोगों ने पैशा एक के नाम पर इतने वर्षों तक राजनितिक रोटियां से की लेकिन हमने पैशा एक लागू कर जन जातिये समाथ को उनका दिकार दिया पहले आदिवासी परंपरों और कला कौशल का मजाग बनाया जाता था लेकिन हमने आदि महोत्सव जैसे आयोजन शुरू किये साथियों बीते नव वर्षों में आदिवासी गवरों को सहयतने और समरुद्ध करने के लिए भी निरंतर काम हुआ है अब भगवान बिर्शामुंदा के जन्मदिन पर 15 नमेंबर को पुरा देश जनजातिय गवरों दिवस बनाता है आदिवासी शुतंतरता सेनानियों को समर्पित मुझ्यम बनाये जा रहे हैं इन प्रयासों के बीच हमें पहले की सरकारों का व्यहवार भी बुल्ला नहीं है जिन्होंने दसकों तक देश में सरकार चलाई उनका रविया आदिवासी समाच के प्रती गरिवों के प्रती असम्वेदन सील और अपमान जरग रहा जब तक आदिवासी महिला को देश का राश्पती बनाने की बात आई थी तो हमने कई दलों का रविया देखा है आप MP के लोगों ने भी इनके रवियों को साच्छा देखा है जब सरडोल संभाग में केंद्रिय जनजातिय विश्व विद्यालय खुला तो उसका नाम भी उन्होंने अपने परिवार के नाम पर रख दिया जब कि सिवराज जी की सरकार ने छिंद वाड़ा विश्व विद्यालय का नाम महान गौन क्रांतिकारी राजा शंकर साह के नाम पर रखा है तंत्यां मामा जैसे नायकों की भी उन्होंने पुरी उपेख्शा की लेकिन हमने पाताल पानी स्ट्रेशन का नाम तंत्यां मामा के नाम पर रखा उन लोगों ने गोन समाज के इतने बड़े नेता, स्री दलवीर सींजी के परिवार को भी अपमान किया, उसकी भरपाई भी हमने की, हमने उन्हें सनमान दिया, हमारे लिए आदिवासी नायोकों का सम्मान, हमारे आदिवासी युवाओं का सम्मान है, आप सभी का सम्मान है, साथियों, हम्हें इन प्रयाशों को आगे भी बनाय रखना है, उन्हें और रप्तार देनी है और ये आपके सहयोग से, आपके आशिरवात से ही संबह होगा मुझे विश्वात है आपके आशिर्वात और रानी दुर्गावती की प्रिणा ऐसे ही हमारे पत्प्रदसन करती रहेगी अभी सिवराजी बता रहे थे कि 5 अक्तुबर को रानी दुर्गावती जी की 500 वी जैन्ती आ रही है मैं आज जब आपके बीच आया हूँ रानी दुर्गावती के पराक्रम की इस पवित्र भूमी पर आया हूँ तो मैं आज देश वास्यों के समख गोशना करता हूँ कि रानी दुर्गावती जी की 500 वी जन्म स्यतामदी पूरे देश में भारत सरकार मनाएगी रानी दुर्गावती के जीवन के अधार पर फिल्म बनाई जाएगी रानी दुर्गावती का एक चांदी का सिक्का भी निकाला जाएगा रानी दुर्गावती जी का पोस्टल स्टेम भी निकाला जाएगा और देश और दुनिया में 500 साल पहले जन्म हुए इस से हमारे लिए पवित्र मा के समान उनकी प्रेणा की बात हिंदुस्तान के घर-घर के पहुंचाने का एक अभ्यान चलाएगा मद्दप्रदेश विकास की नई उचाहियों को चुएगा और हम सब साथ मिलकर विक्सित भारत के सपने को पूरा करेंगे अभी मैं यहां से कुछ आदिवासी परिवारों से भी मिलने वाला हूँ उनसे भी कुछ आज बातचीत करने का मुझे आउसर मिलने वाला है आप इतनी बड़ी संघ्या में आए हैं सिकल सेल आउश्मान कार आपकी आने वाली पीडियों की चिंता करने का मेरा बड़ा भ्यान है आपका मुझे साथ चाहिए हमें सिकल सेल से देश को मुक्ति ज्यानिये मेरे आदिवासी परिवारों को इस मुसिबत से मुक्त करवाना है मेरे लिए मेरे दिल से जुड़ा हुआ एक काम है और इसमें मुझे आपकी मदद चाहिए मेरे आदिवासी पराइबारों का मुझे साथ चाहिए आपसे यही प्रासना करता हूँ स्वस्त रहिए सम्रुद्ध बनिए इसी कामना के साथ आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद